नमस्कार दोस्तों, Mountain Coaching Classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करते हैं पदार्थ की संरचना और उसके संगठन के बारे में। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो पूछा गया है, एक ही प्रकार के एक ही प्रकार के परमाणु निम्न में से किस में मिलता है? तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि एक ही प्रकार के जो परमाणु होते हैं वो निम्न में से किसके अंदर मिलते हैं। तो जो परमाणु होते हैं, परमाणु सबसे छोटा अविभाज्य कण होता है, सबसे छोटा होता है और अविभाज्य कण होता है। तो सेम प्रकार के परमाणु मिलकर के प्राकृत तत्वों का निर्माण करते हैं। तो हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन सी रहेगा। तत्व जो हैं जिसको हम एलिमेंट कहते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी के अंदर इसकी संख्या कितनी है? 118 तत्व हैं। तो वर्तमान में जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसके अंदर कुल तत्वों की संख्या कितनी है? 118 है। आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण करा था हेनरी मोसले ने, हेनरी मोसले ने 1913 के अंदर करा था। तो आधुनिक आवर्त सारणी का अगर जनक पूछे तो कौन है? हेनरी मोसले हैं, 1913 में करा था। उसके बाद में अगला क्वेश्चन पूछा गया है, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है। तो अब ध्यान से एक बात सुनेंगे कि क्वेश्चन क्या पूछा है, दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है, तो वो कहलाता है यौगिक। ठीक है, देखो दो चीज बनती हैं, तत्व आपस में मिलकर के निर्माण करते हैं यौगिक का भी, और एक होता है दूसरी चीज मिश्रण बनता है। ठीक है, तो दोनों अलग-अलग चीज होती हैं, एक यौगिक अलग चीज होता है, मिश्रण एक अलग चीज होती है। यौगिक के अंदर तो क्या होता है, एक निश्चित अनुपात होता है। ठीक है, तत्वों की मात्रा का एक अगर निश्चित अनुपात हो तो क्या बनते हैं, यौगिक। इसी प्रकार से तीसरे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम किसी भी अनुपात में अगर उसको मिला दें, तो किसी भी अनुपात में अगर उसको मिला दें तो बनता है मिश्रण। तो दो क्वेश्चन हैं, ये दोनों आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी दो तत्व हैं, दो या दो से अधिक तत्व हैं, उनको समान अनुपात में मिलाया जाए तो उससे यौगिक बनता है। फॉर एग्जाम्पल देखें तो हम पानी है एच टू ओ, इसके अंदर हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन मिलता है, दो तत्व मिलते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, एक निश्चित अनुपात के अंदर मिलते हैं, इसलिए इसको हम किसके अंदर रखते हैं, यौगिक के अंदर। अगर हम बात करें वायु की, तो वायु होता है गैसों का मिश्रण। अगर हम वायु की अगर हम बात करें तो वायु कैसा होता है, गैसों का मिश्रण होता है। अब मिश्रण जो होता है ना वो दो प्रकार का होता है। मिश्रण कितने प्रकार का, दो प्रकार का होता है, एक समांगी होता है, एक असमांगी होता है। तो वायु जो है ना वो समांगी मिश्रण होता है। कैसा मिश्रण होता है, समांगी मिश्रण होता है। तो इतनी बात क्लियर है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चार, ऐसे तत्व ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं कहलाता है। वे तत्व जिनमें धातु के भी, मेटल के भी और नॉन मेटल दोनों के गुण पाए जाते हैं, उसको हम नाम देते हैं उपधातु। क्या नाम देते हैं? उपधातु। और आधुनिक आवर्त सारणी के अंदर उपधातुओं की संख्या है सात। आधुनिक आवर्त सारणी में उपधातुओं की संख्या पूछे तो कितनी है? सात है। सबसे पहले उपधातु पूछे तो बोरोन है। सबसे पहले उपधातु पूछे तो कौन सी है? बोरोन है। क्वेश्चन नंबर पांच, निम्न में से कौन सा, कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? कौन सी धातु है जो विद्युत की कुचालक है? तो जो सीसा होता है वो विद्युत का कुचालक होता है, लेड। सीसा जो होता है इसका सिंबल होता है पीबी। तो सीसा एक धातु होती है जो धातु होते हुए भी विद्युत की क्या है? कुचालक है। क्वेश्चन नंबर छह पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो हम पढ़ते हैं कि आयोडीन जो है वह अधातु होते हुए भी चमकदार होती है, लेकिन जो ग्रेफाइट है वो भी जो है ना चमकदार होती है, लेकिन जो ग्रेफाइट होता है वो कार्बन का एक अपररूप होता है। क्या होता है? कार्बन का अपररूप होता है, और कार्बन जो होता है वो एक अधातु है। तो अगर उपयुक्त दोनों दे तो हमारा आंसर रहेगा उपयुक्त दोनों। ठीक है, वैसे देखें तो आयोडीन क्या होती है? आयोडीन के अंदर धातुई चमक पाई जाती है, लेकिन ग्रेफाइट में भी जो है ना धातुई चमक पाई जाती है, क्योंकि ग्रेफाइट जो है वो कार्बन का एक अपररूप होता है और कार्बन जो है वो क्या है कि अधातु है। तो इसलिए हमारा आंसर रहेगा उपयुक्त दोनों। अगर यहाँ पर उपयुक्त दोनों का ऑप्शन नहीं होता तो हमारा आंसर आयोडीन होता। तो कौन सा होता? आयोडीन होता। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सात है, निम्न में से कौन सी, निम्न में से कौन उपधातु है? तो उपधातु, उपधातुओं की संख्या आपको बताई थी सात। तो सात में से जो है ना पहली मैंने बताई थी आपको एक बोरोन होती है, एक कौन सी होती है? सिलिकॉन होती है, एक जो ना आर्सेनिक होती है, एक बिस्मिथ होती है, एक एंटीमनी होती है। आर्सेनिक है, बिस्मिथ है, एंटीमनी है, एक जो है ना पोलोनियम होती है। तो इस प्रकार से जो है ना सात उपधातु होती हैं। तो यहाँ पर आंसर रहेगा इनमें से सभी, इनमें से ये सभी, ये तीनों की तीनों क्या हैं? उपधातु हैं। और उपधातुओं की संख्या पूछे तो कितनी होती है? सात होती है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा गया है, वो सात उपधातु कौन सी हैं? देख लो एक बार फिर से। सात उपधातु हैं। सबसे पहले है बोरोन, फिर है सिलिकॉन, फिर है जर्मेनियम, फिर आर्सेनिक है, बिस्मिथ है, एंटी, एंटीमनी है और एक पोलोनियम है। तो इस प्रकार से ये जो ना सात उपधातु हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है? कौन सा एक यौगिक है? तो आपको एक बात बताई थी कि यौगिक, यौगिक बन, बनता है जब तत्व एक समान अमाउंट में एक निश्चित अनुपात में दोनों मिले तो उनसे एक यौगिक बनता है। ठीक है, आपको वायु बताया था, वायु क्या है कि मिश्रण है। पारा, पारा जो है ना एक तत्व है, एच जी, पारा क्या होता है कि तत्व होता है। तो यहाँ पर जो है ना ओजोन देखें तो ओजोन आंसर नहीं होगा, क्योंकि ओजोन का फार्मूला होता है ओ थ्री, क्योंकि इसके अंदर तो केवल एक ही तत्व है, ऑक्सीजन है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा अमोनिया। अमोनिया का फार्मूला होता है एन एच थ्री। तो यहाँ पर नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन एक निश्चित अनुपात में मिलकर किसका निर्माण करते हैं, अमोनिया का। और अमोनिया यहाँ पर क्या है कि यौगिक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नौ पूछा गया है, जल एक यौगिक है। जल एक यौगिक है, इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन होता है, ये बात सही है। लेकिन यहाँ पर अगर ऑप्शन में ये दे रखा हो कि रासायनिक बंधों से बंधे या फिर जुड़े हुए दो भिन्न तत्व होते हैं, तो ये आंसर हमारा करेक्ट रहेगा। तो ऑप्शन रहेगा हमारा ऑप्शन सी। ठीक है, इसके अंदर जो है ना रासायनिक बंधों से बंधे हुए दो भिन्न भिन्न तत्व हैं, दो भिन्न भिन्न कौन से, एक हाइड्रोजन होता है, एक ऑक्सीजन होता है। तो रासायनिक बंधों से जुड़े हुए दो भिन्न भिन्न तत्व होते हैं, कौन से कौन से, एक हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन होता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर जो है ना दस है, सूची एक तथा सूची दो को सुलेमित कीजिए और नीचे दिए गए जो है ना कुट से सही उत्तर चुनिए। अब देखो, जो हीरा होता है, आपको बताया था कि जो हीरा होता है वो कार्बन का एक क्या होता है, अपर रूप होता है। जो हीरा होता है वो कार्बन का अपर रूप होता है। तो पहले का जो है ना कौन सा होगा, चार। तो ऑप्शन दो कट गए हमारे यहाँ से, एक तो जो है ना एक नंबर कट गया है और एक जो है ना हमारा यहाँ से चार नंबर ऑप्शन कट गया। ठीक है, बाकी बचे दो ऑप्शन। बात करते हैं संगमरमर की, तो जो संगमरमर होता है वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट। संगमरमर का फार्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री, चाहे कैल्शियम कार्बोनेट, इसी को चुन्ना पत्थर कहते हैं, इसी को जो है ना संगमरमर कहते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री। तो दूसरे का हो गया ऑप्शन ए, तो दूसरे का ऑप्शन ए, तो ऑप्शन कौन सा कट गया हमारा, सी का भी कट गया। तो हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन बी। कौन सा रहेगा, ऑप्शन बी। रेत, रेत जो होता है उसके अंदर होता है सिलिकॉन, उसके अंदर क्या होता है, सिलिकॉन, क्योंकि जो रेत होता है, जो बालू होता है, उसका फार्मूला होता है S I O two, silicon dioxide. उसका फार्मूला क्या होता है, एस आई ओ टू होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है। बाकी बच गया माणिक्य, माणिक्य के अंदर क्या होता है, एल्यूमिनियम होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन रहेगा बी। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं होता? तो ऑक्सीजन किसके अंदर नहीं होता, मिट्टी के तेल के अंदर नहीं होता। ठीक है, सीमेंट के अंदर होता है, क्योंकि सीमेंट जो है ना, ये सीमेंट जो होता है ना, ये चूना पत्थर से बनाई जाती है और चूना पत्थर का फार्मूला होता है कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री होता है, तो ऑक्सीजन तो वहां पर हो गया। ठीक है, कांच के निर्माण में भी ऑक्सीजन का प्रयोग होता है, रेत के अंदर होता है S I O two silicon dioxide, तो ऑक्सीजन इसके अंदर भी होता है। तो मिट्टी के तेल के अंदर ऑक्सीजन नहीं होता है।
क्वेश्चन नंबर बारह पूछा गया है, कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीनों अवस्थाओं में ठोस, द्रव और गैस में पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? पानी पाया जाता है, एच टू ओ। जो पानी होता है वो ठोस अवस्था में, द्रव अवस्था में और गैस अवस्था में, भाप के रूप में, पानी के रूप में और बर्फ के रूप में, तीनों के तीनों रूपों में पाया जाता है। कौन? पानी पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा गया है, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील जो होती है ना वो क्या होती है कि मिश्र धातु होती है। जबकि वायु, वायु क्या होता है? गैसों का मिश्रण होता है। वायु क्या होता है? गैसों का मिश्रण होता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पूछा गया है, निम्न में से कौन न तो तत्व है और न ही यौगिक है। निम्नलिखित में से कौन न तो तत्व है और न ही यौगिक है। तो एक चीज बच गई, कौन सी? मिश्रण। तो मिश्रण क्या होता है? वायु। वायु क्या होती है? गैसों का मिश्रण होता है। ठीक है। जल, जल जो है ना हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन से मिलकर बनता है, एच टू ओ होता है। तो क्या बन गया एक यौगिक। सोडियम क्लोराइड एन ए सी एल, जिसको हम नमक कहते हैं, तो सोडियम प्लस क्लोरीन से मिलकर बनता है, तो ये भी एक यौगिक। पारा, पारा होता है एच जी, तो ये एक तत्व है। ये क्या है कि एलिमेंट है, तत्व। तो बाकी कौन बचा है? वायु। वायु क्या होती है? मिश्रण होती है, गैसों का मिश्रण होता है। क्लियर है बात इतनी? उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा गया है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है। तो पदार्थ की जो चतुर्थ अवस्था होती है वो होती है प्लाज्मा। कौन सी होती है? प्लाज्मा होती है। और पदार्थ की पांचवी अवस्था पूछे तो वो है बोस आइंस्टीन है। कौन सी है? बोस आइंस्टीन होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा एक यौगिक है? निम्नलिखित में से कौन सा एक यौगिक है? तो देखो स्टील जो है वो मिश्र धातु है। स्टील क्या है? मिश्र धातु है। पीतल क्या है? मिश्र धातु है। हीरा जो है ना, हीरा कार्बन का प्रारूप होता है, इसको हम तत्व के अंदर काउंट करते हैं। किसके अंदर है? तत्व के अंदर। क्या होता है ये? कार्बन का प्रारूप, और कार्बन एक तत्व है और अधातु है। तो यहाँ पर रेत बचता है, रेत होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर यौगिक कौन है? रेत होता है। रेत का फार्मूला होता है एस आई ओ टू, पूरा नाम होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण है। तो विरंजक चूर्ण क्या होता है? विरंजक चूर्ण कोई तत्व नहीं है, कोई मिश्रण नहीं है और किसी का प्रारूप नहीं है। तो विरंजक चूर्ण होता है यौगिक। यौगिक किस प्रकार से होता है? विरंजक चूर्ण का फार्मूला होता है C A O C L two, C A O C L two किसका फार्मूला होता है? विरंजक चूर्ण का होता है। और विरंजक चूर्ण को हम कहते हैं ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं, C A O C L two. ठीक है, इसके अंदर क्या होता है? कैल्शियम जो ऑक्साइड होता है, जिसको हम कहते हैं बिना बुझा चुन्ना, बिना बुझा चुन्ना के अंदर क्या ऐड करते हैं? क्लोरीन ऐड करते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है? तो मिश्रण नहीं है तो यहां पर क्या हो सकता है? वो तत्व हो सकता है या यौगिक हो सकता है। अब देखो ग्रेफाइट, ग्रेफाइट जो होता है वो कार्बन का क्या होता है? अपर रूप होता है। कार्बन का क्या होता है? अपर रूप। और अपर रूप को हम तत्व के अंदर काउंट करते हैं, तो यहाँ पर आंसर रहेगा ग्रेफाइट। ठीक है, कार्बन का अपर रूप। कार्बन के अपर रूप है कोयला होता है, हीरा होता है और ग्रेफाइट होता है। ठीक है, कार्बन के अपर रूप कौन से होते हैं? हीरा है, कोयला है, ग्रेफाइट होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है बारूद। बारूद होता है मिश्रण। बारूद क्या होता है? मिश्रण होता है। तो बारूद यहां पर क्या रहेगा? मिश्रण रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस के बारे में हम बात करें, कोयला है तो अभी बताया था आपको, कोयला है तो कोयला जो है ना तत्व है। कोयला तत्व है कैसे? अब एक सौ अठारह तत्व देखिए उसके अंदर तो कहीं पर है नहीं कोयला। तो कोयला क्या होता है? कार्बन का अपर रूप होता है, इसलिए इसको तत्व के अंदर काउंट कर लिया। कार्बन का अपर रूप कौन सा? कोयला। कार्बन का अपर रूप कौन सा? हीरा। कार्बन का अपर रूप कौन सा? तो ग्रेफाइट। ठीक है, इसी प्रकार से इक्कीस का क्वेश्चन आ गया। हीरा है तो हीरे को हम किसके अंदर काउंट करते हैं? तत्व के अंदर काउंट करते हैं, एलिमेंट के अंदर। हीरा चमकता क्यों है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जिसको हम टी आई आर लिखते हैं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण जो है ना, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा चमकदार दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर बाईस, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। विश्व का जो है ना प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा? क्वेश्चन है, यह सर्वप्रथम किसने कहा? तो यह बात सर्वप्रथम कही थी कणाद ने। किसने कही थी? कणाद ने। अब बात सुनो, प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह बात सर्वप्रथम तो कणाद ने कही थी, लेकिन आ जाए ना परमाणु का नामकरण और परमाणु सिद्धांत किसने दिया, तो हमारा आंसर रहेगा जॉन डाल्टन। जॉन डाल्टन। तो परमाणु सिद्धांत, और दूसरा आता है कि परमाणु नामकरण किसने करा, परमाणु शब्द का नाम किसने दिया, तो हमारा आंसर रहेगा जॉन डाल्टन ने। उसके बाद में तेईस नंबर है, निम्नलिखित में से यौगिक कौन सा है? निम्नलिखित में से यौगिक कौन सा है? तो यौगिक कौन सा होता है जिसके अंदर दो तत्व हो समान अमाउंट के अंदर हो, दो तत्व हो समान अमाउंट के अंदर हो, तो कौन से हैं? अमोनिया है, एक निश्चित अनुपात के अंदर। फार्मूला होता है अमोनिया का एन एच थ्री होता है अमोनिया। वायु की बात करें तो मिश्रण होता है, ओजोन की बात करें तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के अंदर काउंट होता है, तीन ऑक्सीजन मिलकर के जो है ना ओजोन का निर्माण करते हैं। ओजोन का फार्मूला होता है ओ थ्री, पारा का सिंबल होता है एच जी एक तत्व होता है।
क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व है? तो वही बात आ गई फिर से, कार्बन का प्रारूप कौन सा है? हीरा है। अगर हीरा आ जाए, ग्रेफाइट आ जाए और कोयला आ जाए तो वो क्या है? तत्व के अंदर काउंट करते हैं। तीनों के तीनों कार्बन के अपरूप होते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पूछा गया है, वायु निम्नलिखित में से क्या है? तो वायु क्या होती है? मिश्रण होती है। वायु क्या है? गैसों का मिश्रण होती है। वायु के अंदर जो है ना नाइट्रोजन होती है अठहत्तर परसेंट होती है। अगर ऑक्सीजन की बात करें तो वो जो है लगभग इक्कीस परसेंट, बीस पॉइंट नौ तीन परसेंट होती है वैसे तो। अगर बात करें आर्गन की तो आर्गन होती है जीरो पॉइंट जो है ना नौ परसेंट होती है। और बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की सी ओ टू की तो वो होती है जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट होती है। क्लियर बात इतनी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक, फिर से वही बात आ गई, यौगिक कौन सा है? तो अमोनिया क्या है? यौगिक होता है। क्वेश्चन नंबर जो है सताइस पूछा गया है, निम्नलिखित में से मिश्रण है, निम्नलिखित में से मिश्रण है। देखो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, हाइड्रोजन और क्लोरीन का एक निश्चित अनुपात होता है तो ये यौगिक है। कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन और ऑक्सीजन का होता है तो ये भी क्या है कि मिश्रण है, ये भी क्या है कि यौगिक है। तो मिश्रण यहाँ पर बचता है इस्पात। इस्पात जो है ना वो मिश्र धातु होती है। इस्पात जो है जिसको हम स्टील कहते हैं तो वो क्या होती है? मिश्र धातु होती है, तो यहाँ पर मिश्रण रहेगा। क्वेश्चन नंबर जो है ना अट्ठाईस है, शुद्ध तत्व कौन सा है? आज का जो है ना ये लास्ट क्वेश्चन है, शुद्ध तत्व कौन सा है? तो शुद्ध तत्व कांच है, सीमेंट है या फिर सोडियम है। पहले बात तो ये देखो तत्व एलिमेंट, कांच ने तो कोई तत्व है, सीमेंट ने तत्व है, तो एक ही बचता है कौन सा? सोडियम, जिसका सिंबल होता है एन ए, सोडियम। तो सोडियम क्या होता है कि तत्व होता है। सोडियम को जो है मिट्टी के तेल में डाल करके रखा जाता है। समुद्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु कौन सी होती है? सोडियम होती है। ठीक है, स्ट्रीट जो लाइट होती हैं उनके अंदर आजकल जो है ना सोडियम का परा, जो ये पीले रंग की चस्ती हैं, जो पीले रंग की जो लाइट होती है स्ट्रीट लाइट, उनके अंदर किसका प्रयोग होता है? सोडियम परावर्तक लैंप होते हैं, उनके अंदर भी सोडियम का प्रयोग किया जाता है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। हमने जो है लूसेंट का एक टॉपिक जो है ना कवर कर लिया है, पदार्थ, उसकी प्रकृति और उसके जो है ना प्रकार और संगठन के बारे में हमने पढ़ लिया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।